हाँ, बीजेपी का खास करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये नारा रहा है, सबका साथ सबका विकास।
देखिए, माननीय मोदी जी ने बड़ा स्पष्ट किया है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास।
नतीजों के दौर पर है किस तरीके से नतीजे आएंगे।
निश्चित रूप से।
उनको आरोप है कि ये वीडियो भी कहाँ से आए।
नहीं, ये तो वो जाने, जेल प्रशासन उनके पास है।
News World India के खास प्रोग्राम रूबरू में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त मारूफ रजा। हर हफ्ते की तरह इस बार भी मेरे साथ एक खास शख्सियत मौजूद है। उनका ताल्लुक बीजेपी से है। जी हाँ, बड़े दिग्गज नेता जब भी बोलते हैं बड़ी साफगोई से बोलते हैं, बेबाकी से बोलते हैं और मुद्दों पर पकड़ भी रखते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ अनिल अग्रवाल जी से, जो कि बीजेपी के सांसद। आपका स्वागत है।
नमस्कार।
अनिल जी, क्या कहेंगे, चुनावों की बयार है और ख़ास तौर से गुजरात की मैं अगर बात करूँ, एक साख दांव पर है, कैसी तैयारी है?
नहीं, अभी मैं पिछले पूरे हफ्ते गुजरात में था।
जी।
मुझे लगता है कि माननीय मोदी जी के प्रति जो गुजरात की जनता का प्रेम है, लगाव है, उसको अगर आप देखें तो मुझे नहीं लगता कि इस चुनाव में कोई भी किसी भी प्रकार का चैलेंज भारतीय जनता पार्टी के लिए है।
हम्म। अच्छा।
और मैं आपको बड़ा स्पष्ट बताना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी मुझे लगता है प्लस टू थर्ड मेजोरिटी से वहाँ जीतेगी।
अच्छा, लेकिन एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर है, बहुत सारे सिटिंग विधायकों के आपने टिकट काटे, उसके बावजूद?
नहीं, देखिए, वहाँ व्यक्ति विशेष की बात नहीं है, किस विधायक ने क्या किया ये महत्वपूर्ण नहीं है।
हम्म। जी।
सरकार ने बहुत अच्छा किया, माननीय मोदी जी ने बहुत अच्छा किया और ओवरऑल गुजरात की जनता प्रसन्न है।
हम्म। हम्म।
वो जानते हैं कि आज जिस व्यक्ति के लिए वो वोट करने जा रहे हैं वो माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं।
हम्म। हम्म।
वो जानते हैं कि गुजरात को गुजरात बनाने का श्रेय अगर है तो वो हमारे शीर्ष नेता श्रीमान नरेंद्र मोदी जी को है।
हम्म। हम्म।
एक ज़माना था गुजरात में दंगे होते थे, कर्फ्यू लगा रहता था, गुजरात में बिजली नहीं आती थी, उद्योगपति दुखी थे।
हम्म। जी। हम्म।
आज मैंने देखा वहाँ खुशहाली है, चारों तरफ बहुत अच्छा काम हो रहा है और जिस प्रकार से गुजरात में हर चीज़ बड़ी हो रही है, तो निश्चित रूप से उसका श्रेय भारतीय जनता पार्टी को और माननीय मोदी जी जो हमारे शीर्ष नेता हैं उनको जाता है।
हम्म। हम्म। जी।
और उनके प्रति लोगों में जो स्नेह है, उनके प्रति जो लगाव है, उनके प्रति जो एक सम्मान है, वो वोट में तब्दील होने जा रहा है।
हम्म। लेकिन चुनाव तो विधानसभा का है, लोकसभा का नहीं है। क्या हमारे पास राज्य में कोई ऐसा नेता या नीति या नीयत नहीं है जिसके तर्ज पे हम यूँ कहें कि हाँ, हम इस दम पर चुनाव लड़ रहे हैं क्योंकि हमारी पिछली सरकारों ने बेहतर काम किया।
नहीं, देखिए, पिछली जितनी भी सरकारों का काम अगर आप देखेंगे, माननीय मोदी जी के कार्यकाल के बाद भी जो मुख्यमंत्री रहे हैं सबने बहुत अच्छा काम किया है और जो माननीय मोदी जी ने एक लीगेसी छोड़ी उसको सब लोग आगे बढ़ा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे वर्तमान माननीय मुख्यमंत्री श्री भूपेंद्र पटेल जी भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
हम्म।
जनता में उनकी एक स्वच्छ, निष्पक्ष और निडर और कुशल प्रशासक की छवि है, जिसका लाभ मिलेगा भारत।
2017 के चुनाव पे उसके नतीजे पर नज़र डालें तो कांग्रेस ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था और जिस तरीके से राहुल गांधी निकले हैं सड़कों पे, भारत जोड़ो यात्रा चला रहे हैं, क्या लगता है उसका इम्पैक्ट पड़ेगा?
<laughs> जब से उन्होंने अपनी भारत जोड़ो यात्रा शुरू की है तब से कांग्रेस तोड़ो शुरू हो गई है।
अच्छा।
<laughs> और अभी मुझे लगता है उनके जो दूसरे कैंडिडेट थे उनके अध्यक्ष पद के, शायद वो पार्टी छोड़ने जा रहे हैं, क्योंकि जिस प्रकार से मालाबार और तिरुवनंतपुरम केरला में उनका हो रहा है, तो मुझे लगता है ये कांग्रेस के लिए शुभ लक्षण नहीं है।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। यानी आपका कहना है कि शशि थरूर भी जो है पार्टी से अलग होने वाले हैं, आपको ऐसा लगता है।
मुझे ऐसा लगता मुझे ऐसा लगता है।
लेकिन आम आदमी पार्टी भी वहाँ पर मौजूद है, निकाय चुनाव में उन्होंने अच्छा किया था, अपनी मौजूदगी दर्ज कराई थी। क्या लगता है कि वो बीजेपी के राह में रोड़ा है?
मुझे नहीं लगता कि आम आदमी पार्टी को वहाँ 6-7 से ज़्यादा सीटें मिलेंगी।
अच्छा।
कांग्रेस 10-12 सीटें, 15 सीटें, दोनों मिला के 20-25 से ज़्यादा सीटें नहीं ले पाए।
अच्छा। हम्म। लेकिन मोरबी का जो पूरा का पूरा मामला हमारे सामने है, क्या लगता है कि अगर लोगों के जहन में, मस्तिष्क में वो बात रही तो कुछ नेगेटिव वोटिंग होगी?
नहीं, देखिए, जब इतना काम होता है ना तो कई बार चूक होती है, चूक हुई है, और जो लोग उसके लिए दोषी हैं उनके विरुद्ध कार्रवाई की जा रही है और सख्त कार्रवाई की जा रही है।
हम्म। तो मैसेज क्या जाए, क्योंकि मैंने जैसे पहले कहा कि विधानसभा का चुनाव है, हम लगातार एक जिस लेगेसी की आप बात करें, जिस ट्रेडिशन, जिस परंपरा की बात करें, चुनाव छोटा ही हो या बड़ा हो, लेकिन चेहरा जो है वो हर जगह आप मोदी जी का ही दिखाते हैं।
नहीं, ये तो बट नेचुरल है, हमारे शीर्ष नेता है, आज पार्टी उनके नेतृत्व में आगे बढ़ रही है, हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, निश्चित रूप से सब मुख्यमंत्री उनसे सलाह लेते हैं, सब उनसे गाइडेंस लेते हैं।
जी, नो डाउट।
पार्टी का हर कार्यकर्ता उनकी दिनचर्या को देखता है तो अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा है। एक ऐसा प्रधानमंत्री जिसने आज हिंदुस्तान की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर छवि बनाई है, एक ज़माना था कि जब भारत का प्रधानमंत्री जाता था तो उसको अपने खड़े होने के लिए जगह बनानी पड़ती थी। अगर वाशिंगटन में जा रहे हैं तो वहाँ के राष्ट्रपति से समय नहीं मिल रहा। आज पूरी दुनिया उनके लिए पलक बिछाए खड़ी है और आज पूरी दुनिया को नज़र आता है कि अगर विश्व का जो वर्तमान जो संकट चल रहा है उसका अगर कोई संकट मोचक है तो माननीय नरेंद्र मोदी है। तो जिस नेता को पूरा विश्व सराह रहा है तो हमारे तो वो नेता हैं और हम लोग उनकी छत्र छाया में काम कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से उनके प्रोजेक्ट करेंगे ही।
जी जी, जाहिर सी बात है। लेकिन विपक्षी दल जो है लगातार ये आरोप लगाता रहा है कि इकोनॉमिक जो है वो नीचे आ रही है, रोज़गार उस तरीके से बन नहीं पा रहे, देश जो है आर्थिक संकट की दौर पर गुजर रहा है, क्या कहना है?
नहीं, देखिए, आप आज पूरा एक ग्लोबल जो सिनेरियो है वो कितना कष्टकारी है अगर आप देखें।
जी।
यूक्रेन रशिया वार चल रहा है, अभी टर्की ने कुर्द के ऊपर मिसाइल छोड़ दी, उधर अजरबैजान में एक अलग प्रॉब्लम है।
जी।
तो ऐसे में जब पूरी दुनिया में उथल पुथल है तो निश्चित रूप से दुनिया का कोई भी देश उससे अछूता नहीं रह सकता। भारत में भी उसका कुछ आंशिक असर आया है, लेकिन मैं फिर माननीय प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद करना चाहूँगा, उनके दूरदर्शिता और उनके कुशल नेतृत्व को प्रणाम करना चाहूँगा कि इन सब संकटों के बाद भी भारत में सबसे कम स्थिति खराब हुई है।
हम्म।
आज पूरा विश्व भारत की तरफ देख रहा है। सारे अनुमानों के बाद, कोविड के बाद भी हमारी अर्थव्यवस्था धीरे धीरे पटरी पे आ रही है, रोजगार भी धीरे धीरे बढ़ रहा है।
जी। हम्म।
अभी माननीय प्रधानमंत्री जी ने लगभग 10 लाख लोगों को सरकारी रोजगार देने का संकल्प किया है और जिसमें दो किस्तों में लगभग डेढ़ लाख लोगों को उनके नियुक्ति प्रमाण नियुक्ति पत्र भी दिए जा चुके हैं।
विपक्ष हमेशा एक आरोप ये भी लगाता रहा है कि प्रधानमंत्री जो है वो जुमले बोलते हैं, वादे नहीं होते पूरे, पंद्रह लाख अभी नहीं आए, काला धन अभी नहीं आया, दो करोड़ नौकरियां अभी नहीं आई। इनका जवाब कहाँ है? क्योंकि लगातार ये जब भी आप बात करेंगे विपक्ष में तो ये बातें आमतौर पे आती हैं।
ये देखिए, उनके पास कोई मुद्दा नहीं। आज भारत की इकोनॉमी दुनिया की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है।
हम्म।
ये जुमला है क्या?
हम्म।
ये हर भारतीय के लिए गर्व का विषय है।
हम्म।
भारत की बहुत सारी आबादी आज बीपीएल से ऊपर आ गई है। ये जुमला है क्या?
हम्म।
तो ये सारी की सारी चीज़ें ऐसी हैं जो भारत को एक स्वाभिमानी भारत बनाता है। मेक इन इंडिया के तहत आज भारत अपना जो है तेजस विमान, हमारी मिसाइल हैं, इसरो के काम, वो सब कितना आगे बढ़ गए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जुमले नहीं है, ये हकीकत है।
हम्म।
लेकिन लगातार विपक्ष की एक बात सामने नजर आती रही है कि जहां पर भी ये लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुछ करने जा रहे हैं, उन्हें ये ज़रूर महसूस होता है कि साहब ये वो बात है नहीं जैसी होनी चाहिए। हमेशा उस पर एक प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है कि जहां एक बार प्रधानमंत्री ने किसी भी मंच से कोई बात कही तो विपक्ष के चार मुंह सामने आ जाते हैं कि साहब ये जो है कुछ नहीं है।
देखिए, मैंने आपको अभी हकीकत बताई।
हम्म।
एक ज़माना था कि हिंदुस्तान में लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट जो था डिफेंस का जो सामान था वो इंपोर्ट होता था।
हम्म। हम्म। जी।
आज हम एक्सपोर्ट करने लगे हैं।
हम्म।
अभी आपने देखा जो आईएनएस विक्रम है, लगभग लगभग पूरा हिंदुस्तान में बना है और उसकी कॉस्टिंग अगर पुराने से देखी जाए विक्रमादित्य से, तो इस युग में भी उसकी कॉस्टिंग कम हुई है, क्योंकि कमीशन नहीं गया, निष्ठा से काम हुआ है, हिंदुस्तान में काम हुआ है।
जी। हम्म। हम्म।
तो जहाँ ये एक गर्व है, वहीं इकोनॉमिक भी फ्रंट पे देखा जाए तो सस्ते में काम हुआ है। जहाँ तक विपक्ष का प्रश्न है तो उनका तो काम ही ये है कि वो हर अच्छी चीज़ में भी कमियां निकालते हैं, लेकिन मैं उनसे आग्रह करूंगा, उनको सलाह भी दूंगा कि हिंदुस्तान में एक सकारात्मक वातावरण बनाएं।
हम्म।
आज देश का युवा बहुत आगे बढ़ रहा है, उसको बहुत अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं, तो वो आज नेगेटिव बात नहीं सुनना चाहता, वो पॉजिटिव बात सुनना चाहता है।
हम्म। हम्म।
आप देखिए, माननीय मोदी जी ने ज़रा सा खिलाड़ियों को प्रोत्साहन देना शुरू किया, खिलाड़ियों से बात करनी शुरू करी, उसका नतीजा क्या है?
हम्म।
ऑल टाइम हाई मेडल्स आना शुरू हो गए हैं।
जी।
तो ये सारा एक पॉजिटिव माहौल बना है। विपक्षी जो हमारे साथी हैं उनमें निराशा है और वो आज हिंदुस्तान की जनता की भाव को नहीं समझ रहे।
हम्म।
हिंदुस्तान की जनता आज पॉजिटिविटी में विश्वास रखती है, ये निगेटिव बात करते हैं तो इसलिए इसको वोट भी नहीं मिलता।
जी। वो अक्सर इसी बात को कहते हैं कि साहब देखिए पेट्रोल के दाम बढ़ते जा रहे हैं, गैस सिलेंडर के दाम बढ़ते जा रहे हैं, महंगाई अपने चरम पर है, लेकिन उस पर कोई बात नहीं हो रही, हर रोज़ एक नई बात हो रही है।
मैंने कहा ना, आज पूरा दुनिया जो है एक ग्लोबल एक विलेज है, तो जब दुनिया में कहीं भी कुछ होता है उसका इम्पैक्ट आता है।
हम्म।
लेकिन इस सब के बावजूद भी आज आप देखिए अमेरिका में कितनी महंगाई बढ़ी है, ब्रिटेन में कितनी महंगाई बढ़ी है, फ्रांस में कितनी महंगाई बढ़ी है, हिंदुस्तान में उसके कंपैरिजन में कम हुआ है, क्योंकि माननीय मोदी जी का सशक्त और मजबूत नेतृत्व हमारे पास है।
हम्म। हम्म।
जब रशिया यूक्रेन वार में भी माननीय मोदी जी रशिया से तेल खरीदते हैं तो ये उनके एक मजबूत इरादों का एक प्रदर्शनी है, एक मतलब एक उनके मजबूत जो इरादे हैं वो प्रदर्शित होते हैं।
हम्म।
पूरी दुनिया ने उनको चाहा कि हम रशिया से तेल लें, लेकिन वो भारत का जहाँ हित होता है उसके लिए मजबूती से खड़े होते हैं और उनका एक ही लक्ष्य है, मजबूत भारत, निडर भारत और सशक्त भारत।
जी, सशक्त भारत। हिमाचल में भी एक परंपरा चलती रही है, हिमाचल भी नतीजों के दौर पर है किस तरीके से नतीजे आएंगे, लेकिन वहाँ पर परंपरा ऐसी रही जैसे उत्तराखंड में रही। हालांकि उत्तराखंड की परंपरा इस बार टूट गई, पुष्कर सिंह धामी जी दोबारा आ गए, लेकिन क्या ये परंपरा हिमाचल में भी टूटेगी?
निश्चित रूप से। उत्तर प्रदेश में भी मीडिया यही सब बोलता था कि साहब अखिलेश यादव जी की सरकार आ रही है, तो आप देखिए एटी के बाद पहली बार ऐसा है 85 के बाद जब सरकार रिपीट हुई और बढ़िया से रिपीट हुई है।
हम्म जी। हम्म
तो जब हम काम करते हैं, जनता के बीच में रहते हैं, 24/7 भाजपा का कार्यकर्ता जो है जनता के बीच में रहता है, जनता की सेवा करता है।
जी जी हम्म
माननीय हमारे जो अध्यक्ष जी हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हैं, उनका बड़ा स्पष्ट है कि सेवा ही संगठन है, तो हम लोग सेवा भाव से लगे रहते हैं, इसलिए जनता हमको वोट करती
हम्म हम्म आपके माननीय अध्यक्ष भी नड्डा जी भी वही उसी प्रदेश से आते हैं और वाकई क्योंकि अध्यक्ष है, राष्ट्रीय अध्यक्ष है, ऐसे में अगर वहाँ चूक हुई तो एक सवाल उनकी अपनी इमेज पर भी जाएगा।
है। निश्चित जानिए वहाँ कोई चूक नहीं होने जा रही, वहाँ हम सरकार, मजबूत सरकार बनाने जा रहे हैं।
चलिए, बड़े ठोस तरीके से अपनी बात रख रहे हैं अनिल जी। देखना ये होगा कि दिल्ली में भी निकाय चुनाव हुआ और दिल्ली में पहले लगातार पंद्रह साल बीजेपी रही, अब दोबारा दोहराएगी कि नहीं दोहराएगी? इन तमाम सवालों के साथ मैं वापस लौटता हूँ। आप देखते रहिए news world india. बीजेपी का ख़ास करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये नारा रहा है, सबका साथ सबका विकास।
देखिए माननीय मोदी जी ने बड़ा स्पष्ट किया है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास।
नतीजों के दौर पर है किस तरीके से नतीजे आएंगे।
निश्चित रूप से
उनको आरोप है कि ये वीडियो भी कहाँ से आया?
ये तो वो जाने, जेल प्रशासन उनके पास है।
At GLA University, we make the way. We inspire. We are a family bound by a common bond. We lead. We innovate. The record breakers. The cheer makers. The dreamers. GLA University. Whether the goal is to get a job or to create a job.
BJP का ख़ास करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये नारा रहा है, सबका साथ सबका विकास।
देखिए माननीय मोदी जी ने बड़ा स्पष्ट किया है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास।
नतीजों के दौर पर है किस तरीके से नतीजे आएंगे।
निश्चित रूप से
उनको आरोप है कि ये वीडियो भी कहाँ से आया?
ये तो वो जाने, जेल प्रशासन उनके पास है।
Welcome back, आप देख रहे हैं News World India और मेरे साथ मौजूद है बीजेपी सांसद अनिल अग्रवाल जी। अनिल जी, हमने बात कर ली गुजरात की, हिमाचल की, अब हम जहाँ बैठे दिल्ली, हालांकि चुनाव बहुत छोटा है लेकिन उसमें दांव बड़े बड़े खेले जा रहे हैं। वजह यह कि बिल्कुल नाक के नीचे केंद्र में आपकी सरकार है, लेकिन विधान में, सभा में आम आदमी पार्टी बैठी है। ऐसे में निकाय चुनाव में जहां पंद्रह साल आप रहे, क्या दोबारा से आप दोहरा पाएंगे?
मुझे लगता है निकाय चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को विजय मिलेगी और हमारा मेयर बनेगा।
हम्म।
और दिल्ली के लोगों ने देखा है विषम परिस्थितियों में, जबकि प्रदेश सरकार ने बिल्कुल सहयोग नहीं किया, उसके बावजूद भी नगर निगम ने अपने सीमित साधनों में विपरीत परिस्थितियों में बेहतर काम करने की कोशिश।
हम्म। जी। केजरीवाल जी कहते हैं केंद्र सरकार ने हम पर हमें सहयोग नहीं किया, हम जैसे तैसे चला रहे हैं।
आप पूरे आंकड़े उठा लीजिए, ये तो केजरीवाल साहब क्या कहते हैं सारी दुनिया के सामने हैं। अभी उनका कल ही मैंने एक वीडियो देखा, अभी उन्होंने एक भाषण में कहा कि दिल्ली के सरकारी स्कूलों में प्राइवेट स्कूलों से लगभग दो लाख लोगों ने नाम कटा के एडमिशन लिया है।
हम्म। हम्म।
उसके दूसरी जगह उन्होंने बोला ढाई, फिर तीन, चार, और भगवंत मान साहब ने साढ़े चार कह दिया।
हम्म। वो ज़बान नहीं फिसल जाती है।
<laughs> अगर एक मुख्यमंत्री की लगातार जबान फिसले, एक आध बार फिसले तो ठीक है, लगातार फिसले तो ये प्रदेश के फिसलने का डर रहता है, जिसको हमें रोकना है।
हम्म। लेकिन आ, आ, आम आदमी पार्टी, केजरीवाल, मनीष सिसोदिया ये आरोप लगा रहे हैं कि बीजेपी के पास कुछ है नहीं, वो एक के बाद एक वीडियो दिखा रही हैं और उसके मुद्दे नहीं हैं, मुद्दों की विहीनता है, दिवालियापन है, इसलिए सिर्फ वीडियो वायरल कर करके वो निकाय में अपनी नैया को पार लगाना।
मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, वो सारे के सारे वीडियो सत्य हैं ना, फेक तो नहीं है?
उनको आरोप है कि ये वीडियो भी कहाँ से आए।
ये तो वो जाने, जेल प्रशासन उनके पास है, जेल प्रशासन उनके पास है, हमारे पास नहीं है।
जी।
और ये मेरे ख्याल से स्वतंत्र हिंदुस्तान की पहली मिसाल होगी कि जेल मंत्री जेल के अंदर बंद है।
जी।
तो एक सरकारी कर्मचारी भी अगर फोर्थ क्लास भी है, चपरासी भी है, चौबीस घंटे अगर बिहाइंड बार्स होता है तो उसका ऑटोमेटिक सस्पेंशन हो जाता है।
जी। हम्म। हम्म।
और यहाँ मंत्री इतने दिन से जेल में है और उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है, वो हम मसाज करा रहा है, बढ़िया ऐशो आराम की ज़िंदगी जी रहा है।
हम्म। वो तो कहते हैं फिजियोथेरेपिस्ट आते हैं उनको, क्योंकि बैकबोन में पेन है इसलिए वो फिजियोथेरेपी देते हैं उनको।
मुझे आपके डिफेंस की उम्मीद थी, लेकिन वो अब स्पष्ट हो गया है कि वो फिजियोथेरेपिस्ट नहीं है व्यक्ति, वो रेपिस्ट है।
वो रेपिस्ट था। जी ठीक है, ठीक है,
तो अब आपने मेरा काम आसान कर दिया कि एक रेपिस्ट से जो है वो मसाज करा रहे हैं।
हाँ, अच्छा, लेकिन बात वही आती है, चलिए वीडियो सामने आ रहे हैं, आप दिखा रहे हैं, टाइमिंग जो है, ये वीडियोस बहुत पहले के हैं, तब भी दिखाए जा सकते थे, लेकिन क्या बीजेपी इंतज़ार कर रही थी कि निकाय वो चुनाव आएंगे तो उस वक्त इसको जारी करेंगे और, और एक ही तीर से तीन निशाने लगाएंगे, गुजरात में भी, हिमाचल में भी और दिल्ली में भी।
नहीं, ये देखिए, ये वीडियो हमने तो जारी नहीं किए, जिसने जारी किया आप उनसे पूछिए।
जी, हम्म, प्रेस कॉन्फ्रेंस संबित पात्रा जी करते हैं बैठ करके।
नहीं, वो तो जब वीडियो आ जाती है तब करते हैं ना। अगर देखिए, अगर कोई मुद्दा मिलता है तो हमारी नैतिक जिम्मेदारी है कि हम जनता के बीच वो लेके जाएं।
ठीक है,
अगर हम उस पर नहीं कुछ बोलेंगे तो ये होगा कि हम लोग मिली भगत कर रहे हैं। तो हमारी नैतिक जिम्मेदारी है कि अगर कोई मुद्दा है, कोई एक इशू है, उसको जनता के सम्मुख रखें, जनता उस पर निर्णय ले, लेकिन हमें तो रखना है।
हम्म, लेकिन हमारे पास जो इन मुद्दों के अलावा दूसरे ऐसे ज़मीनी मुद्दे हैं जो हम दिल्ली की जनता को बताएं कि साहब हमने पंद्रह साल बहुत बेहतर किया था और दोबारा हमें दीजिए, हम और बेहतर करेंगे।
यस, अब आप देखिए दिल्ली में जो कूड़ा के ढेर लगे थे वो लगभग लगभग वन थर्ड हो गए हैं इस समय, हुए हैं ना।
जी, हम्म हम्म हम्म
तो ये काम किसने किया? एमसीडी ने किया।
हम्म
अब केजरीवाल साहब वहाँ जाके उसका श्रेय लेना चाहें तो ये अलग बात है, लेकिन काम एमसीडी ने किया।
हम्म जी,
आप देखिए माननीय मोदी जी के नेतृत्व में भारत सरकार ने कितने गरीब लोगों को एक्चुअल मकान की चाबी दी है।
हम्म हम्म
तो ये सारे काम हमने किए हैं।
वो कांग्रेस कहती है हमारे काम थे, हमने किए थे, सिर्फ प्रधानमंत्री ने आकर के रिबन काटा है।
शायद भूल जाते हैं कि आठ साल हो गए उनको छोड़े हुए।
हम्म
तो ये तो लेट, इसका इनिशिएशन अब है हुआ है, उस समय नहीं हुआ है।
हम्म हम्म
तो ये लोग ना ये जनता को गुमराह करना चाहते हैं, लेकिन जनता हिंदुस्तान की बहुत ही समझदार है और वो हर चीज़ को समझती।
हम्म आप अपने पंद्रह सालों की निकाय की दुहाई देते हैं, कांग्रेस अपने पंद्रह साल की दिल्ली सरकार की दुहाई देते हैं कि एमसीडी माने मेरी चमकती दिल्ली, तो क्या कांग्रेस अपने इस दावे पर खरी उतरती है तो क्या जनता ले लेगी उनको हाथों हाथ?
देखिए, हम सब राजनीतिक दल, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, कांग्रेस हो, आम आदमी पार्टी, अपनी अपनी बात सब कहते हैं।
जी, जी, जाहिर सी बात है।
जनता तय करती है, जनता का निर्णय सबको मानना है।
हम्म हम्म
जो जनता जनार्दन तय करेगी वैसा हम लोग उसको मानेंगे।
हम्म। लेकिन तीनों जगह चुनाव है, एक जगह छोटा, दो जगह बड़े, क्या लगता है कि इन तीनों में से कितने नंबर बीजेपी को आप देंगे?
देखिए, मैंने आपको बताया ना, दोनों जगह सरकार बनने जा रही है, एमसीडी में मेयर बनने जा रहा है।
एमसीडी मेयर बनने जा रहा है, क्या कहें इसको, क्या हम 2024 का सेमीफाइनल कहें, टेस्ट पॉइंट कहें?
देखिए, ये चीज़ें तो आप तय करते हैं कि इसको सेमीफाइनल कहें कि क्या कहें। उत्तर प्रदेश विधानसभा के चुनाव में भी यही कहा था मीडिया ने कि ये सब सेमीफाइनल है।
हाँ।
तो वहाँ की स्थिति आपने देखी, कितना भारी बहुमत से हम चुनाव जीते हैं।
जी।
तो अगर ये सेमीफाइनल उस समय था तो ये हो चुका है।
हम्म।
तो इस चुनाव को भी आप अगर सेमीफाइनल मानते हैं तो यहाँ भी हम लोग जीतने जा रहे हैं।
जी।
आज माननीय मोदी जी ने जिस प्रकार से हर भारतीय को एक गर्व का एहसास कराया है, आज चाइना बॉर्डर पे है लेकिन हिम्मत नहीं कि आंख उठा के देख ले।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज राफल जब उड़ता है तो उसकी गर्जना से पूरा चीन थरथराता है।
हम्म।
गलवान का उदाहरण आपके सामने है कि जरा सी उन्होंने हिमाकत करी तो 40 सैनिक हमने उनके शहीद किए हैं, उनको उन मौत के घाट उतारा है।
हम्म। हम्म।
तो आज भारत माननीय मोदी जी के नेतृत्व में मजबूत है। आज नॉर्थ ईस्ट पूरे में वहाँ पे एयरपोर्ट्स बन गए हैं, वहाँ ऑल टाइम वेदर रोड बन गई। यानी एक ज़माना क्या था, अगर कुछ अनहोनी हो जाए तो आप अपनी आर्मी तक नहीं भेज सकते थे।
जी। हम्म। हम्म।
आज वो सारी की सारी चीज़ें माननीय मोदी जी ने मजबूती से देखी और पूरा नॉर्थ ईस्ट बॉर्डर को मजबूत किया है।
बीजेपी का और ख़ास करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये नारा रहा है, सबका साथ सबका विकास। लेकिन कहीं ना कहीं लगता है जब आपके कुछ नेता जो है एक ख़ास कम्युनिटी को लेके निशाने पे लेते हैं तो कहीं ऐसा लगता है कि सबका साथ तो है कि नहीं, लेकिन विकास भी सबका नहीं हो रहा। हालांकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी तेलंगाना में जब कहा कि पसमानदा तबके को लेकर के, मुसलमानों को लेकर के आगे चलेंगे, बीजेपी ने इसमें कई सेमिनार्स किए, कई सम्मेलन किए, चीज़ें हुई हैं, लेकिन जिस वोट बैंक को अछूता समझा जा रहा था, क्या अब बीजेपी उसको अपनी ज़रूरत समझ रही है?
देखिए, माननीय मोदी जी ने बड़ा स्पष्ट किया है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास,
और सबका प्रयास जी।
तो नेचुरल है।
हम्म।
आज आप उत्तर प्रदेश में देखिए, जहाँ की सबसे ज़्यादा लोग जो हैं प्रश्नवाचक निगाहों से देखते हैं।
हम्म।
पिछले लगभग छः साल में कर्फ्यू नहीं लगा, उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको मिला?
हम्म। हम्म।
क्योंकि आप जिस समाज की बात कर रहे हैं वो समाज का अधिकांश वर्ग ऐसा है जो डेली काम करता है, डेली अपना कमाता खाता है।
हम्म।
कर्फ्यू लगता था, किसको नुकसान होता था?
हम्म।
आज अगर गैस सिलेंडर दिए गए हैं तो वो हिंदू मुसलमान सबको बराबर दिए।
वो तो पॉलिसी सबके लिए है, हर नागरिक के लिए। जी।
देखिए, इसी तरह आयुष्मान कार्ड है, प्रधानमंत्री आवास योजना है, ऋण योजना है, सबको दिया जा रहा है। तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि हम उनको अलग मानते हैं?
हम्म।
हम सबके साथ हैं। उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री स्पष्ट कर चुके हैं कि हम सबके लिए काम करेंगे, सबका सम्मान करेंगे, लेकिन अपीजमेंट किसी का नहीं करेंगे।
जी। हम्म। बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी बेबाकी से अपनी बातें रखी और वक्त दिया। बहुत धन्यवाद आपका।
नमस्कार।
तो अनिल जी ने बिल्कुल साफ कर दिया कि तीन में से तीन हमारे पाले में आएंगे, लेकिन ईवीएम का जो जिन है, जब तक पब्लिक उस पर बटन नहीं दबा देती और नतीजे सामने नहीं आ जाते, तब तक मेरा कहना या अनिल जी का कहना बड़ा बेमानी है। लेकिन वक्त है, वक्त का इंतज़ार करिए और मैं इंतज़ार करूंगा और आप भी इंतज़ार करिए मेरे अगले मेहमान का और कुछ नई बातों का। तब तक आप देखते रहिए News World India और मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। बीजेपी का खास करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये नारा रहा है, सबका साथ सबका विकास।
देखिए, माननीय मोदी जी ने बड़ा स्पष्ट किया है, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास।
नतीजों के दौर पर है किस तरीके से नतीजे आएंगे।
निश्चित रूप से
उनको आरोप है कि ये वीडियो भी कहाँ से आया?
ये तो वो जाने, जेल प्रशासन उनके पास है।